हेलो दोस्तों, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड आदाब। मैं हूं आपका दोस्त raja awasthi और 2024 में लोग नई नई चीजों के ऊपर फोकस कर रहे हैं। तो जिस चीज के बारे में मैं आज आपको बताने वाला हूं, हालांकि वो नई तो नहीं है, लेकिन बहुत कम फोटोग्राफर्स जो है वो अपने काम को यूनिक करने के लिए इस फिल्टर का यूज कर रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, ये है फ्रैक्टल्स फिल्टर, जो कि आजकल मोस्टली लोग फोटो एंड वीडियो में स्पेशली पोर्ट्रेट फोटो और वीडियो को क्रिएटिव लुक देने के लिए यूज करते हैं। आइए सबसे पहले देखते हैं बॉक्स के अंदर क्या है एंड के बाद इसका यूज मैं आपको एग्जैक्टली बताऊंगा। तो मैं सबसे पहले अगर इसका बॉक्स को ओपन करता हूं तो बॉक्स को ओपन करते ही मुझे यहाँ पे मिलता है एक बहुत ही प्यारा सा बैग। तो दोस्तों मुझे मिलता है ये बैग और बैग में इनका एक लोगो आपको मिल जाएगा। यहाँ पे बैग की क्वालिटी बढ़िया है, आप इसे हैंग भी कर सकते हैं और यहाँ पे बेल्ट में भी अगर आप चाहें तो इसमें बेल्ट में भी लगा सकते हैं। दोस्तों जैसे आप इसे ओपन करते हैं तो आपको दिखता है कुछ इस तरीके से फिल्टर। ये है फिल्टर नंबर वन। तो दोस्तों ये है फिल्टर नंबर वन। आप देख सकते हैं कि बड़ा ही यूनिक सा दिखाई दे रहा है कि इसमें अलग अलग एंगल से इसमें ग्लास को कट किया गया है, जिससे ग्लास में जो रिफ्लेक्शन आता है वो रिफ्लेक्ट होके बहुत ही यूनिक सा इफेक्ट क्रिएट करती है। आइए हम इसको एक बार चेक करेंगे, लेकिन चेक करने से पहले हम तीनों फिल्टर्स को देख लेते हैं। तीन फिल्टर्स का पैक आपको यहाँ पे मिलता है। तो ये था फिल्टर नंबर वन। इसके बाद हम इसको निकालते हैं। ये दोस्तों फिल्टर नंबर टू, और इसे भी आप इस तरीके से यूज करेंगे कि आप इसे अपने लेफ्ट हैंड में यहाँ से इस तरीके से लगाएंगे और जो भी आपका कैमरा होगा इसमें आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ना ये ये जो फिल्टर है पूरा का पूरा राउंड नहीं है, यहाँ पे एक वी शेप में कट आपको मिलेगा और ग्लास की क्वालिटी बहुत कमाल की है, बहुत शार्प है ग्लास, इसलिए बहुत ज्यादा आपको जो है शार्पनेस का प्रॉब्लम नहीं जाएगा। तो यहाँ से इसके साथ एक कट आउट दिया हुआ है और यहाँ पे अंदर इसको काटा हुआ है कि यदि आप इसमें से अपने लेंस को इस तरीके से लेकर के आते हैं तो इससे भी बहुत यूनिक यूनिक से डिजाइन आपको मिलते हैं। बहुत ही कमाल के डिजाइन इसके थ्रू भी आपको मिलते हैं। इसके फोटोज मैं आपसे शेयर करूंगा अभी थोड़ी देर में, तो आप इसके फोटोज एक बार चेक कीजिएगा, लाइव हम आपको दिखाएंगे। तो ये था फिल्टर नंबर टू और दोस्तों इसके अलावा है फिल्टर नंबर तीन। दोस्तों तीसरा फिल्टर निकालने से पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो फिल्टर है इसके साथ आता है एक स्टिकर, जिससे आपको ये पता चलता है कि इस फिल्टर का जो नेम है वो है जूलिया। तो इसे हम बोलते हैं जूलिया फिल्टर। इसके अलावा सेकंड नंबर का जो फिल्टर है इस फिल्टर का नाम है पेन रोज और इसके साथ भी आपको क्या मिलता है, एक स्टिकर मिलता है जिससे आप बता सकते हैं कि इस फिल्टर का नाम क्या है। अदरवाइज आप सिर्फ यही बोलेंगे कि हाँ यार फिल्टर बड़ा कमाल का है। तो ये है दूसरा नंबर का फिल्टर, इसको हम बोलते हैं पेन रोज। एंड दोस्तों ये है फिल्टर नंबर तीन। अब ये अगर आप देखेंगे तो बहुत हैवी है और जो ग्लास है वो बहुत कमाल का मुझे दिखाई दे रहा है। आप किसी भी एंगल से देखें तो इसमें बहुत डिफरेंट डिफरेंट एंगल के कट्स आपको दिखते हैं। एंड इसका अगर मैं नाम बताऊं तो ये है Pascal, P A S C A L इसका फिल्टर का नाम है। और फिल्टर के नाम के साथ साथ इसको देखते हैं कि इसके इफेक्ट्स वगैरह किस तरीके से आते हैं। तो सिंपली आपको इसको किस तरीके से यूज करना है, आपको अपने कैमरे के सामने देखिए यहाँ पे ये हैंडल दिया हुआ है, तो आपको कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आपको अलग से इसको पकड़ना नहीं है। सिंपली इस हैंडल के थ्रू आप ऐसे रखेंगे और यहाँ से लेंस को इस तरीके से अलग अलग लेंस में, जैसे यहाँ पे देखिए ये वाइड एंगल लेंस है, आप टेलीफोटो लेंस के साथ भी इसको यूज कर सकते हैं, आप चौबीस सत्तर सत्तर दो सौ जो भी लेंस आपके साथ है, बस आपको इसके सामने रखना है और एंगल सेट करना होता है। जैसे ही आप एंगल सेट करते हैं तो अलग अलग एंगल से अलग अलग स्टाइल के जो फोटोज हैं वो आपको दिखाई देते हैं। तो दोस्तों ये जो फिल्टर्स हैं बड़े कमाल के हैं। पहले मैंने तकरीबन छह से सात महीने पहले इनका रिव्यू देखा था ऑनलाइन, तो मुझे लगा कि क्यों ना ये फिल्टर भी हमारे पास होने चाहिए। फिल्टर भेजा गया है तो एक बार मैं इसको चेक करता हूँ बहुत डिटेल में। एंड अगर मैं अपनी बात करूँ तो ये काफी पहले से मुझे ये सारे फिल्टर जो है वो बहुत पसंद है, लेकिन एग्जैक्टली इसका यूज जो है जब आप अपने ऑन हैंड में लेंगे तभी आपको इसका यूज एग्जैक्टली समझ में आता है। और अगर आप वेडिंग शूट में जा रहे हैं, प्री वेडिंग शूट में जा रहे हैं, तो काइंड ऑफ डिफरेंट तरीके से पिक्चर्स लेने हैं जो कि दूसरों के फोटो से काफी हटके दिखाई दे, तो ये जो फिल्टर है आपके लिए बहुत कमाल के दिखाई दे सकते हैं। दोस्तों ये फिल्टर्स मुझे काफी पसंद है पर्सनली, मैं इनके और भी फिल्टर्स इसके अलावा मैं यूज करता हूँ, लेकिन ये मेरे पास लेटेस्ट आए हैं। तो आइए इनके कुछ पिक्चर्स मैं आपसे शेयर करता हूँ।
तो वीडियो भी शूट कर सकते हैं और फोटो भी शूट कर सकते हैं। पे मैं वीडियो के लिए इसको लगाता हूँ। देखिए सबसे पहले जो वीडियो है नॉर्मल आ रहा है और जैसे ही मैं इसमें इसको अटैच करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बहुत ही डिफरेंट स्टाइल, इसको जब मैं इस तरीके से रोटेट करता हूँ तो भी बहुत ही यूनिक जो है वीडियो का इफेक्ट क्रिएट होता है। तो इस तरीके से आप बहुत कमाल के फोटो के साथ साथ बहुत कमाल के वीडियो के इफेक्ट भी इसमें तैयार कर सकते हैं।
तो दोस्तों आई होप आपको इस फिल्टर्स के पिक्चर्स काफी अच्छे लगे होंगे। तो मैं आपको बता दूं कि इन फिल्टर्स से आप फोटो भी क्लिक कर सकते हैं एंड वीडियो भी क्लिक कर सकते हैं। तो मुझे तो इनकी क्वालिटी बहुत कमाल की लगी। आप मुझे कमेंट करके बताना कि आप कौन सा फिल्टर यूज करते हैं और आपको इन तीनों में से कौन सा फिल्टर सबसे बेस्ट लगा। अगर मैं अपने फेवरेट फिल्टर की बात करूं तो मेरे लिए ये वाला जो फिल्टर है ये बहुत कमाल का मुझे लगा है। आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं कि इन तीनों में से बेस्ट फिल्टर आपके लिए कौन सा है। एंड अगर आप चाहें तो इस फिल्टर को नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, उस लिंक के थ्रू मंगवा भी सकते हैं। इसके प्राइसिंग की बात अगर चाहें तो मैंने लिंक जो दिया है उसमें आप ओपन करेंगे तो इसकी प्राइसिंग आपको दिखाई देने लग जाएगी। दोस्तों अगर आपको भी कुछ यूनिक और क्रिएटिव शॉट लेने हैं तो आप इन फिल्टर्स का यूज अपने photography और सिनेमेटोग्राफी में कर सकते हैं। अब अगर आपको हमारा आज का ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। कोर्सेज नहीं देखे तो school.rajaawasthi.com पर जाके आप हमारे ऑनलाइन कोर्सेज भी चेक कर सकते हैं। दोस्तों आज के इस वीडियो में नहीं, आज का यह वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much, keep watching Raja Awasthi signing off.